गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी लोग अच्छे होंगे, सभी लोग बेहतर होंगे। देखिए आज बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेकर के आया हूं। आखिर काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा, आखिर आपके आपका काउंसलिंग लिस्ट कब से जारी होगा, आपका फाइनल मेरिट लिस्ट कब जारी होगा और ज्वाइनिंग आपका कब होगा, यह सारा चीज़ आपको क्लियर होंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आगे शेयर भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। अब देखते हैं थोड़ा सा हम लोग, देखिए एक डॉट्स और रह गए थे कुछ स्टूडेंट्स का, थोड़ा सा उसको क्लियर कर लेते हैं, छोटा सा डॉट्स है, ठीक है। क्या डाउट था उनका कि आखिर सीजीपीए वाला ही प्रॉब्लम था, थोड़ा सा इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। थोड़ा सा बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम हो रहा था और जो डिप्लोमा किए हैं उनके लिए मैंने जो बताया था नेक्स्ट वीडियो जो आपका, सॉरी प्रीवियस वीडियो जो आपका गया था उसमें मैंने बताया था जो सीबीएसई के स्टूडेंट थे ना उनके लिए मैंने बताया था, वो सीबीएसई के जो थे वो टेंथ के, उनके लिए पाँच का जो मैंने बताया था, ठीक है, उनके लिए वो सारा चीज़ बताया गया था। अब थोड़ा सा इसमें हम डिप्लोमा वाले सेक्शन में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है। सबसे पहले क्या करेंगे, देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा और अच्छे से वीडियो को स्किप नहीं करना है, अच्छे से देखना है, ठीक है, ठीक है। तो देखिए थोड़ा सा हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि क्या करना है आपको। तो सीजीपीए आपको दिया रहेगा जैसे कि 9.5 सीजीपीए आपका, तो वहां पे किन्हीं का परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए आपका फॉर्मूला दिया हुआ रहता है कि 9.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन करो आप, यहां से पंचानवे परसेंट आ गया। ये बंदा को पंचानवे परसेंट कब काम देगा? जब आपका टोटल मार्क्स मालूम है कि मेरा टोटल मार्क्स का इतना का एग्जाम हुआ था, तब आप इतना से आप वहां से कितना मार्क्स आप गॉट किए हो, कितना मार्क्स आप गेट किए हो, वहां से कितना मार्क्स आपको मिला है, वो सारा चीज आपको यहां से निकल जाएगा। बट जिनका टोटल मार्क्स ही नहीं मालूम है उनको कंफ्यूजन हो जा रहा है कि क्या करें हम लोग। तो देखिए एक और रास्ता यहां पे आप ये भी कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं तो आप टोटल मार्क्स में आप टेन सीजीपीए ही लिखें, आप टेन सीजीपीए में, और जितना ऑब्टेंड है आपका उतना भी लिख सकते हैं, सिक्स सेवन पॉइंट सिक्स आपका टोटल परसेंटेज यहां पे शो कर देगा। तो ऐसा भी आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये भी आपका एक ऑप्शन यहाँ पे है जिनका टोटल मार्क्स नहीं है। टोटल मार्क्स कोई लोग अप्रोक्स कैलकुलेट कर दे रहे हैं, नहीं ऐसा मत कीजिए। टोटल मार्क्स में आप टेन फिल कीजिए, वहां पे जितना सीजीपीए आपका आया है उतना सीजीपीए दीजिए, क्योंकि टेन सीजीपीए इसे ना कैलकुलेट होता है। जैसे टेन सीजीपीए आपका टोटल है उसमें से आपका सेवन पॉइंट सिक्स आया या एट पॉइंट सिक्स आया, वैसे ही कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन भी आपका दूर हो गया होगा, अब ज्यादा कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, ठीक है। नहीं तो आप कांटेक्ट कर सकते हो, नंबर भी आपको दे दिया हूं। अब देखेंगे थोड़ा सा काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा, काउंसलिंग आखिर कब से काउंसलिंग यहाँ पे होगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर देखो जितना पोस्ट है ये तो सब लोग जान रहे हो कि दस हजार एक पोस्ट है, दस हजार एक पोस्ट है, जिसमें अमीन का आठ हजार दो सौ चौवालीस पोस्ट है और इसका तीन गुना आपको बुलाया जाएगा, यानी कि दस हजार यदि एक का तीन गुना कर ले हम लोग तो कितना हो जाएगा, तीस हजार यहाँ पे तीन हो जाएगा, इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार तीस हजार तीन यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और तीस हजार तीन यहाँ पे आपको काउंसलिंग लिस्ट में आपको वहां पे दिया जाएगा, काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। काउंसलिंग लिस्ट भी निकलता है कैटेगरी वाइज, ठीक है। उसके बाद आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा, एक्टिवेट मोबाइल नंबर रखना है आपको, एक्टिवेट ईमेल रखना है, उसी के थ्रू आपको मेल किया जाएगा या तो आपको कॉल भी किया जा सकता है, और अलग अलग डेट सबका रहेगा। तो काउंसलिंग की प्रक्रिया लगभग देखो, सबसे पहले तो चार दिसंबर तक आपका करेक्शन का डेट है। चार दिसंबर के बाद लगभग लगभग आपको वो प्रोसेसिंग करने में, काउंसलिंग लिस्ट करने में 20 तारीख तक समय आपका जाएगा, 15 से ऊपर ही समय आपका जाएगा। यानी कि चांस है कि 20 तारीख के बाद ही आपका काउंसलिंग स्टार्ट हो। और 20 तारीख से देखो एक महीना काउंसलिंग में आराम से लगेगा, एक महीना आराम से लगेगा। यानी कि आपका काउंसलिंग होते होते यानी कि 20 तारीख से लगभग लगभग यदि जोड़ लो तो आप 20 जनवरी या 25 जनवरी तक आपका, यानी पूरा जनवरी ही आपका क्या काउंसलिंग चलेगा। और पूरा जनवरी जब काउंसलिंग चलेगा तो भाई प्रोसेस है सारा चीज, और काउंसलिंग में जब प्रोसेस होगा उसमें फिर आपका क्या होगा तो फाइनल मेरिट लिस्ट आपका आएगा, ठीक है। काउंसलिंग सबसे पहले तो काउंसलिंग कब से होगा ये तो पता चल गया आपको कि जनवरी में आपका काउंसलिंग होगा। दिसंबर यदि थोड़ा सा डिपार्टमेंट यदि फास्ट काम किया तो दिसंबर से ही स्टार्ट हो जाएगा, नहीं तो बहुत चांस है कि आपका जनवरी में ही काउंसलिंग होगा, क्योंकि डिपार्टमेंट बहुत लूज चल रहा है। देखिए 4 दिन का करेक्शन विंडो था, कितना दिन का कर दिया, 8 दिन का कर दिया, तो लेट होगा ना। और टारगेट तो फरवरी का है, तो वो फरवरी में ज्वाइनिंग का टारगेट पूरा होने वाला है नहीं एकदम। <coughs> काउंसलिंग लिस्ट कब तक, तो काउंसलिंग लिस्ट आपका आ जाएगा यही दिसंबर हो सकता है कि लास्ट तक, या तो जनवरी फर्स्ट वीक में आपका काउंसलिंग लिस्ट आ जाएगा, काउंसलिंग का लिस्ट आ जाएगा, ठीक है। दिसंबर लास्ट तक हो सकता है कि आपका काउंसलिंग लिस्ट आ जाए। फाइनल मेरिट लिस्ट कब तक तैयार होगा, देखिए जब काउंसलिंग आपका समाप्त हो जाएगा सारा चीज, उसके बाद सारे चीज डॉक्यूमेंटेशन वहां पे अपने विभाग में जो होते हैं डिपार्टमेंट पे, वो सारे चीज वहां पे प्रोसेसिंग में रहता है। उसके बाद आपका फरवरी फर्स्ट वीक या लास्ट वीक तक आपका मेरिट लिस्ट आने की संभावना है। फरवरी लास्ट तक या तो मार्च भी जा सकता है मेरिट लिस्ट में, ठीक है। फरवरी लास्ट तक ही आप चांस रखें, क्योंकि ज्वाइनिंग जो आपका है वो मार्च लास्ट लास्ट तक आपका ज्वाइनिंग पक्का हो जाएगा। मार्च लास्ट लास्ट तक ज्वाइनिंग पक्का ये करवा देगा lrc department, एकदम निश्चित संभावना है आपका कि ये ज्वाइनिंग आपका मार्च लास्ट लास्ट तक आपका हो जाएगा। तो सारे चीज आपको क्लियर हो गए होंगे। सबसे पहला चीज काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा मेरे भाई, तो दिसंबर में देखो चांस नहीं बन रहा है कि दिसंबर से स्टार्ट होगा, क्योंकि सबसे पहले आपका लिस्ट तैयार होगा, वहां पे कटऑफ तैयार होगा एक कि हाँ इतना स्टूडेंट आए तो इतना कटऑफ तैयार हुआ, तीन गुना का मिला करके उतना का कटऑफ तैयार होगा, तीस हजार तीन का स्टूडेंट का वहां पे मिला करके general OBC category wise cut off वहां पे तैयार होगा। उसके बाद आपको काउंसलिंग का वहां पे डेट निकलेगा कि हाँ इस कैटेगरी का कैटेगरी वाइज भी आ सकता है कि इस कैटेगरी का इस डेट पे बुलाया जाए, इस कैटेगरी का इस डेट पे बुलाया जाए, इस कैटेगरी का इस डेट पे बुलाया जाए, तो कैटेगरी वाइज भी काउंसलिंग हो सकता है। नहीं तो आपका कॉल जो भी आपका एक्टिवेट ईमेल है वो सारा पे मेल भी किया जाएगा, वो तो किया ही जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा, वो मेरिट लिस्ट आने में आपका टाइम लग जाएगा, वो आपका फरवरी जा सकता है मेरिट लिस्ट आने में। और मेरिट लिस्ट आया उसके बाद लगभग 20 से 25 दिन आपका ज्वाइनिंग में भी हो सकता है कि आपका ज्वाइनिंग में 20 से 25 दिन और लगे, यानी कि मार्च लास्ट तक आपका बहुत बहुत चांस है कि आपका मार्च लास्ट तक ज्वाइनिंग पक्का है, एकदम फिक्स है, ठीक है। और भी कुछ यदि डाउट हो lrc से रिलेटेड, bihar lrc के फॉर्म फिल से रिलेटेड या और कुछ भी डाउट हो तो आप हमसे जरूर संपर्क कीजिए, आपके लिए मैं हमेशा तत्पर हूं और रहूंगा भी। तो मिलते हैं मेरे भाई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद मेरे भाई।